हेलो दोस्तों कैसे आप सब मैं हूँ अमने की वेलकम बैक को मैं यूट्यूब चैनल अमने की फिटनेस तो आज मैं फिर से पर्फ्यूम्स का रिव्यू करने जा रहा हूँ यह दो बहुत ही अमेजिंग पर्फ्यूम्स है हमारे पास एक और दोनों ही काफी जादा पॉपलर है आप लोगो ने नाम सुना होगा दा मैन कंपनी का यह गोल्ड इन वाइट कलर में बॉड़ी पर्फ्य जिसका नाम है ब्लैंक यह ब्लंक तो फ्रेंच भाशा में यह नाम है एंड दूसरा है हमारे पास सबसे क्लासिक और वन अब दे मोस्ट फेवरेट सारे मैंस का एक्स सिगनेचर पर्फ्यूम बॉड़ी पर्फ्यूम डाक टेम्टेशन तो यह चॉकलेट चॉकलेट की स्मेल वाला पर्फ्यूम है एंड पर्सनली मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है तो आज हम रिव्यू करने वाले हैं इन दो पर्फ्यूम के बारे में एंड मैं आपको बताऊंगा इंडी फ्रेग्रेंस कैसी है बागी तो आपको ट्राइक करके ही पता चलेगा डिस्क्रिप्श अगर आपकी कोई भी फिटनेस रिलेटेड क्वेरीज हो या फिर आपको मुझे उनलाइन ट्रेनिंग लेनी हो तो आप मुझे वहां पर डीम कर सकते हो तो हम पहले सबसे पहले हम बात करेंगे गाईज इस अमेजिंग पर्फ्यूम की जो है दमैन कंपनी का बॉरी पर्फ् इसे पियारी है गोल्द एंड वाइट कलर में है इसकी बॉर्टल जो है वो भी गोल्द वाइट लाइट कलर में है अगर इसकी बात करी जाए तो 120 ml की यह बॉटल है 120tez मैं इसका जो पर्फ्यूम कंटेंट है और लिखा हुआ है फ्रेग्रेंस बॉन in France, तो French influenced Khushboo है, इसकी mostly guys, आपको पता होगा, फ्रांस बहुत popular है, अपनी fragrances के मामले में, और माना जाता है कि सबसे best जो perfume brands हैं, या फिर perfume fragrances हैं, वो फ्रांस से आती हैं, तो ये है हमारी, ये है हमारा plank body perfume, बाकी ingredients की बात करी जाए, तो guys, जैसा कि normally सारे perfumes में जो सारी चीज़े होती है alcohol और क्या बोलता है cyclomethicone बाकी सारी simple चीज़े इतनी detail में नहीं जाऊंगा and इसकी अगर smell की बात करें तो अब पहले इसकी bottle निकाल के देखते हैं तो ये है इसकी bottle बहुत ही good looking बहुत ही royal looking bottle है इसकी जैसे कि आप देख रहे है gold color का cap है gold accents है और white color की पूरी bottle है 120 ml की ये bottle है ये देख सकते हैं आप इसे थोड़ा सा यहां पे अपने wrists पे लगा के थोड़ा सा रपकर के इसको smell करेंगे तो guys जैसे मैंने आपको पता होगा मैंने man company का एक already एक पहले भी मैंने एक video डाली थी जिसमें man company के black EDT perfume का मैंने review करा तो मुझे almost उसके जैसे इसकी smell लग रही है थोड़ी सी different है थोड़ी सी जादा fruity है वो काफी जादा masculine था लेकिन ये थोड़ी जादा fruity है लेकिन almost अगर आप दोनों को side by side रखके compare करेंग तो दोनों की smell काफी हद तक मुझे similar लग रही है जो हलका सा हलका सा जो punch होता है वो मुझे same लग रहा है उसमें भी एक हलका सा pungent सी थोड़ी सी smell थी और इसमें भी हलका सा pungent सी smell है irritate नहीं करेंगी आपकी nose को लेकिन दोनों में एक जो similarity है वो यही है तो मुझे ये थोड़ा थोड़ा उसकी तरह similar लग रहे हैं अगर आपके पास वो वाला perfume भी हो और ये भी हो तो आप compare करके देखेंगे तो आपको भी दोनों की smell काफी हद तक same लगेगी तो ऐसे काफी अच्छा perfume है कहीं पे भी आप इसे लगा के जा सकते हो आप everyday use के use में भी इसे लगा सकते हो आपकी office में meeting है आप कहीं भूमने जा रहे हो आप party में जा रहे हो कुछ भी आप कर रहे हो आप इसे perfume को daily अराम से use कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है देन हम दूसरे perfume की बात करते हैं जो की है मेरा personal favorite वो है एक्स signature का dark temptation तो आप देख रहे हो इसकी भी package इसकी जो bottle है ये कितनी जादा प्यारी है brown, gold and black color के accents है और थोड़ी सी chocolate type इसमें design दी हुई है और ये 0% gases में कोई gas नहीं है पूरा pure perfume है जैसे कि आज को आपको पता ही होगा perfumes आरे जिसमें बिल्कुल gas नहीं होती है और काफी लंबे time तक चलते हैं तो ये भी guys वैसा ही perfume है 0% gas है और मैं काफी मुझे तो कई महीने होगा ऐसे यूज़ करते हूँ nature series का है तो अगर हम इस perfume की बात करें तो इसकी तो guys इसकी smell के तो क्या ही कहने है बहुत ही गजब की चॉकलेटी चॉकलेटी smell है एक दम ऐसा लगया कि आप चॉकलेट खा रहे हो या चॉकलेट स्मेल कर रहे हो बहुत ही amazing है ज्यादा बोड़ी में spray नहीं करना पड़ता काफ कोई strong smell है पंजन बिलकुल नहीं है बहुत ही soothing है और आपकी nose को irritation नहीं करेगी आपकी skin को irritation नहीं करेगी personally अभी तक इन दोनों perfume को use करके मेरी body में कोई मुझे skin irritation नहीं हुई लेकिन हाँ अगर आपके कहीं पे cut है या कहीं पे चोट है तो वहाँ पे तो obviously बात है guys वहाँ पे spray करने से आपको बचना होगा बाकी इसकी smell की बात करें तो बहुत ही decent बहुत ही soothing smell है बहुत जादा तेज नहीं है overpower नहीं करेगी और किसी चीज़ को और काफी अच्छी है irritation नहीं होने वाले आपकी skin पे या आपकी nose पे तो ये bottle है इसका अगर हम बात करें 154 ml तो ये है around 350 म man company body perfume और ये है guys 200 इसमें इसका price check कर लेते हैं इसमें 240 लिख है लेकिन ये मुझे 190 की मिली थी लेकिन इसका content भी जादा है 154 ml 120 ml तो अगर दोनों में से देखा जाए तो ये भी एक काफी अच्छा perfume है लेकिन मेरा personal favorite ये है इसका content जादा है price कम है and इसे भी आप party में meetings में कही भी आप इसे लगा के जा सकते हैं लेकिन मेरे हिसाब से ये जादा तर party purpose के है and ये जादा तर meeting ये office purpose के है फिर भी आप दोनों को daily लगा के जा सकते हैं तो guys इसी के साथ होती है video finish अगर आप दोनों product check out करना चाहते हैं description में दिये हुए link पे जाके check कर सकते हैं बहुत ही amazing product ह and meet the next time with a new video